और जैसे के आप सब जानते हैं ये है सोहाना का घर और तबी अबीर और उसकी ममा कही पर जा रहे होते हैं अरे चलो चलो सोहाना और सोफिया की ममा से भी पूछ लिती हूँ अरे सोफिया सोहाना की ममा आपको इद की शॉपिंग करनी है ना अरे हाँ अबीर की ममा अब इद की शोपिंग करने के लिए जा रही है अरे हाँ मैं इद की शोपिंग करने के लिए जा रही हूँ सोचा चलते चलते आपको भी कह दो चमपा मारकेट में बहुत बड़ी इद स्पेशल सेल लगे हुई है और पुरा 50% आफ है जली से जाएए कही सेल खतमना हो जाए मैं तो जा रही हूँ जल्दी जल्दी चलो अबीर अले हाँ ममा जल्दी से चलिए मुझे आप बहुत अच्छा शोट दिलाना ममा अरे हाँ अबीर तुमारे लिए कोई अच्छा सा सोट लोंगी चलो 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 अरे मुझे तो ऐसे लगता है हमें राहुल जी और शाम जी कंतिजा नहीं करना चाहिए वैसे भी उन्होंने हमें पैसे दे कर गए है चलो चलो अभी हमें इसी वक्त इत की शॉपिंग करने के लिए निकलना होंगा अरे दिदी आप तो प्रेगनेंट है आप अच्छे से ड्राइव कर लोंगी ना अरे हाँ तुम फिकर मत करो मैं अच्छे से ड्राइविंग कर लोंगी चलो अब जली चे तुम सोफिया और गुड़ो को लेकर बैठ जाओ हाँ दिदी रुकिया भी बैठती हूँ मां हम इतकी शॉपिंग करने के लिए जा रहे हैं आप घर का अच्छे से ध्यान रखेंगा अरे हाँ बहु बेफिकर हों कर जाओ अच्छी से शॉपिंग करना और यहाँ पर सुहाना की फैमिली इत की शॉपिंग करने जाती है और यह है चंपा मार्किट और यहाँ पर सब शॉपिंग कर रहे है आईए माडम मेरे पास भी आईए, देखिए मेरे पास कितने अच्छे अच्छे फ्रॉक है, साडिया है, ड्रेसेस है, 50% ओ, 50% ओ, इद का स्पेशल ओफर चालू है, आईए माडम आईए अरे वाँ, चलो मैंने काटे, किलीफ्स चूडिया, सब कुछ ले लिया है, अरे वाँ, देखो उदर कितने अच्छे फ्रॉक मीड रहे है, चलो शाफिय के लिए ले लिती हूँ, अरे भाईया, ये फ्रॉक का प्रैस क्या है, अरे माडम कोई भी ड्रेस लो, कोई भी साड़ी है, अरे हाँ, रुकी अभी बताती हूँ, अले मेले जाल पिंकू, ममा कपशी शॉपिंग कर लाई है, अले हाँ, तुमें तो पता है न, ममा शॉपिंग के लिए कितना ज्यादा एक्षाइटेड लेती है, अब टेम तो लगेंगा ही ना, तब ही सोहना की फैमली चंपा मार है, अरे वहाँ दिदी, कितनी एक से एक चीज़े आई है, अरे वहाँ, वहाँ, कितनी अच्छी अच्छी साड़े भी है, चलो पहले हम क्लिप्स एरिंग ले ले लेते हैं, अले शुपिया जली आओ, अले देखो देखो, वह फ्रॉग तो कितना ज्यादा खुबशूरत है पहले ये दोनों भी फ्रॉग इतनी अच्छी दिख रहे हैं, लेकिन मुझे रेड़ वाला ज्यादा पसंदा रहा है, अले ओ अंकल, वो रेड़ वाला फ्रॉग बचा ना, अरे आओ गुडिया रानी, कौनसा वाला फ्रॉग बताओ, ये रेड़ वाला रुको रुका भी ये देखो बेटा, कितना खुबसूरत फ्रॉग है, तुम्हारा ही साइस का है, एद स्पेशल आफर चड़ रहा है, तुम्हें ये फ्रॉग में 50% आफ हो जाएंगा, कहा है तुम्हारी ममा लेकर आओ, अले हाँ अंकल, रुकिये रुकिये, मैं भी अपनी ममा को लेकर आती औरे हाँ बेटा, बोलो बोलो, तुम्हें ये वाला फ्रॉग बताओ, औरे बेटा, तुम्हारी बहुत ही अच्छी चॉइस है, ये देखो, अभी आखरी पीज बचा हुआ है, बहुत ही खुबसूरत है, बोलो बेटा, इस फ्रॉग को पैक कर दूँ, अले अंकल, लुकिय मैं आपका सारा सामन पैक कर दीती हूँ, जो जो आपने पसंद किया है, इरे बाद चलो, हमारी तो इदर की पूरी शॉपिंग करनी हो गई है, हाँ, इरे मैं तो बहुत ज़्यादा थक गई हूँ, चलो चेयर पर बैठ जाती हूँ, अरे ली ममा, मुझे बाजो वाली दु कान पर से कपड़े ले रहे हैं, ओ हो तो अच्छा सुहना ऐसी बात है, यह इदर वाला फ्रॉग तुम्हें पसंद आया है, और वो वाला फ्रॉग सोफिया को पसंद आया है, अरे हां ममा, प्लीज चली शी ले लीजिए, वो अंकल कह रहे थी कि आकरी बचा हूँ अमाल है अब खितम हो गए है फ्रॉग, अरे हां सुहना बेटे क्यों नहीं, हम शॉपिंग करने के लिए तो आये हैं, अरे भाईया दोनों की प्राइस बोलिए, गुड़ो बेटा, तुम यहां पर आराम से बैटो, मुझे भी शॉपिंग करने दो, तुम मुझे कितना ज़ादा प पैक कर दीजिए, अरे भाईया मेरे भी एड्रेस पैक कर दीजिए, अरे हां माडम सबका पैक कर देता हूँ, अरे वाँ चलो जली से सामन पैक कर देता हूँ, ऐसे लगता है ईद का जो मैने माल लेकर आया है, सबका सब बिग जैंगा, अरे मेरी ये साल की ईद बहुत अच खुबसूरत है, मैं तो यही साड़ी ले रही हूँ, अरे वा दिदी आपकी चॉइस से कितनी अच्छी है, आपने तो बहुत यह अच्छी साड़ी पसंद की है, अरे अरे वा यह क्या, यह साड़ी तो कितनी जदा खुबसूरत है, दिदी यह देखिए, मैंने यह साड़ी प कुछ दिख लई हो क्या बात है अले पिंको तुम भी आये हो इत की शौपिंग करने के लिए अले पिंको वह बात ये है कि ममा ने मेरी परशन का फ्रॉक ले लिया है इसलिए मैं इतनी जादा खुश हूँ अले वा शुहाना ये तो बहुती अच्छी बात है मैंने भी इत के बहुती अच्छा कोट लिया है वो मेली ममा के पाश है लुको लुको मैं तुमें अभी बताता हूँ ममा ममा प्लीश मिला कोट बताना अले अभी तुमने भी शौपिंग कर ली है अले हाँ शौपिया मेली शौपिंग कंप्लीट हो गई है अले हाँ मेली भी शौपिंग हो अरे पैसी तो बराबर है, अरे थैंकी सो मच मैडम विजिट अगें, हमारे पास ऐसी ही साल भर अच्छे अच्छी साडिया और फ्राउक आते हैं, अरे हाँ भाईया क्यों नहीं, हम और आएंगे, अरे चलो मैं तो बहुत ज़्या थक गई हूँ, चलो सुहाना सोफिया, अब हमें घर पर जाना है, हमारे शॉपिंग करना तो हो गया है, अरे दिदी अभी तो शिरकुर्मे का सामन भी लेना है, चलिए दिदी अब किराना स्टोर चलते हैं, अरे हाँ क्यों नहीं, मैं तो यह फोली गई, हमें तो शिरकुर्मे का सामन भी लेना है, अरे चलो हमारे तो अब इरकी ममा आप भी आना मैंने आप सुब को इन्वाइट कर दिया है अरे हाँ सुहाना की ममा क्यों नहीं हम जरूर आएंगे अरे पायल तुम फिकर मत करो मैं पृती को भी कह दूंगी हम एद के दिन तुमारे घर पर आ जाएंगे अरे वाँ पायल तो शिरकुरमा बहुती अच्छा बनाती है सोचकर अभी से मेरे मूं में पानी आ रहा है अरे चलो सुहाना सोफिया गुड़ो हमारी शॉपिंग करना हो गई है अब हमें किराना स्टोर जाना है चली चलो अरे वाँ चलो इद की शॉपिंग करना तो बहुत अच्छे से हो गया है अब चलो शिरकुरमे का सामन खरीद लेते हैं ओके बाए पिंको अभी इद की दिन मिलेंगे बाए बाए शॉपिया इद की दिन मिलेंगे अले चली शेया ममा कहें मालकित बनना हो जाए अले ये ममा को हमें से डेडी होने के लिए कितना ज़्यदा टाइम लगता है अले ये क्या मेरे क्या दिख लेए हूँ चोहाना शॉफिया की तो शॉपिंग भी हो गया है देखो देखो कितनी खुशी खुशी जाले है अले अभी तो मैं मालकित आई हूँ ना जाने मुझे मेला फैबलेट फ्लाउक मिलेंगा की नहीं चल जली से देखती हूँ अले क्या क्या जो फ्लाउक मेरे पसंद किया था वो तो ये अंकल के पास से बिग गया है अले नहीं कही वह चोहाना शॉफिया ने तो नहीं ले लिया है ये शेब ये ममा की वज़े से हुआ है हमेशे लेट करती है अरे अंकल जो यहाँ पर फ्लाउक लगके हुए थे इसमें आल फ्लाउक है अरे नई बेटा अभी अभी वो फ्लाउक बिग गया है अले नहीं ये नहीं हो सकता अंकल अब चयाँ पर कोई दूशले फ्लाउक है अरे हा बेटा रुको रुको अभी बताता हु अरे हा चलो वह पिछले साल का माल रखा हुआ है ये बच्ची को वही बता देता हु ये साल का नया माल तो पुरा खतम हो गया है अरे कहा पर रहा है मैंने अरे वो रहा चलो ले लेता हूँ अरे आ रहे हूँ पिंगी इतनी भी क्या जल्दी है अरे वाई ये क्या चंपा मार्केट तो पुरा भरा हुआ है चलो जली से शॉपिंग कर लीती हूँ और यहाँ पर सब शॉपिंग करने लगते हैं दोस्तों आपको हमारी स्टोरी पसंद आएगी तो हमारी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग